अस्सलामुअलैकुम, Kitchen with Rehana में आपका इस्तकबाल है। आइए आज हम आपको palak ke parathe बनाना बताते हैं, जिसको हम उबालेंगे नहीं, ठीक है। ये हमने पालक लिया है, इसको धो के अच्छे से साफ़ कर लिया है। आटा हमारा ऑलरेडी गूंदा हुआ था, वही नॉर्मल आटा जो पराठों का होता है, ठीक है। इसकी हमने लोइयाँ बना ली हैं और इस तरीके से हम एक लोई को बना के इसको बेल लेंगे, ठीक है, क्योंकि हमें इसके अंदर पालक को भरना है और क्या कहते हैं, हमने उबाला नहीं है ना, इसलिए देखिए हमने इसको पराठे को बेल लिया है और इसके ऊपर हम थोड़ी सी मिर्ची डाल देंगे इस तरह से। आप चाहें तो चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं या इसमें हरे धनिए की, हरी मिर्च की चटनी भी लगा सकते हैं। ऊपर से हमने इसके अंदर नमक छिड़का है थोड़ा सा और क्या कहते हैं, ये देखिए हमने ऑयल लगाया है। ऑयल लगाने से क्या होता है, पराठा अंदर से बहुत ही टेस्टी बनता है ये, ठीक है। उसके ऊपर अपने हिसाब से जितना भी कम या ज़्यादा आपको पालक लगाना हो उतना पालक आप इसके ऊपर रख दीजिए, ठीक है। और थोड़ी सी हमने चॉप अनियन इसके ऊपर डाल दी है। खाने में ये अनियन बहुत अच्छी लगती है। बस इसको इस तरीके से तय लगा लें या इसमें लच्छा लगा लें, जैसे भी आप चाहें उस तरीके से इस पराठे को भरकर बना सकते हैं। बस थोड़ा सा इस तरीके से तय लगाने के बाद थोड़ा सा हमने और ऊपर से भी इसके अंदर पालक लगाया है और थोड़ी सी हमने अनियन लगाई है ताकि हर तय के अंदर इसमें पालक और अनियन आए, ठीक है। बस इस तरीके से हमने इसको फोल्ड कर लिया है। फोल्ड करने के बाद इसको हमें आटे में थोड़ा सा डस्ट करके इसको बेल लेना है। इस तरीके से आप अपनी मर्ज़ी से कोई से भी शेप का पराठा बना सकते हैं। बस ये हमने बेल लिया और इसको हम तवे पर डाल देंगे। ये देखिए हमने तवा पहले ही गर्म कर रखा था और एक तरफ से सिक गया है तो दूसरी तरफ से हमने पलट के इसको इस पर भी हम ऑयल लगाकर, ऑयल घी या जो भी आपको पसंद हो वो लगाकर आप सेक सकते हैं इस तरीके से। ये देखिए बस इसको अलट पलट कर अच्छी तरह से गोल्डन होने तक सेक लीजिए। बहुत हाई फ्लेम पर मत करिएगा, थोड़ी लो फ्लेम पर ही, बीच की फ्लेम पर ही मतलब सेकिएगा इसको, तो ये बहुत अच्छे सिकेंगे। बस इस तरीके से हमने ये पराठों को सेक लिया है और इनको उतार लेंगे। सुबह के नाश्ते में या शाम की चाय के साथ किसी भी तरीके से आप इसको खा सकते हैं। बनाना बहुत आसान और बहुत मज़े के होते हैं। इस तरीके से ये पालक भर के पराठे बनाकर देखें, इंशाअल्लाह आपको बहुत पसंद आएंगे। हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, share करें और हमारे channel Kitchen with Rehana को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दुआओं में याद रखें। आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।